नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। जब बाघ या जानवर को इंसान का खून लग जाता है तो उसे आदमखोर कहा जाता है। जब इंसान को नफरत का स्वाद लग जाए, खून का चस्का लग जाए, वह दूसरे इंसानों पर तलवारें भाजने लगे, बलात्कार की धमकी देने लगे, डीजे पर नाच नाच कर मारने काटने की बात कहने लगे, तो हम उसे क्या कहेंगे? ज़ॉम्बी, नफरती आदमखोर? क्या कहेंगे हम इस भीड़ को जिनकी तस्वीरें हम, आप, देश और पूरी दुनिया एक के बाद एक देख रही है और दहल रही है? क्या यही हमारा भारत, इसका भविष्य, क्या यही भीड़ है जो खून पर उतारू है? आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। यह जो नफरती भीड़ है यह हमारे आपके घर तक पहुंच चुकी है। हमारे आपके घर तक, देश की राजधानी Delhi तक पहुंच चुकी है lynching मॉब। जिस तरह से Delhi के द्वारका इलाके में एक फार्म हाउस में तथाकथित गौ रक्षक यानी गाय के नाम पर हिंसा नफरत फैलाने वाले लोग, दूसरों को मारने वाले लोग एक भारतीय नागरिक को, राजा राम को पीट पीट कर मार डालते हैं, उससे हमें और आपको यह समझ लेना चाहिए कि यह जो भीड़ है यह सिर्फ एक समाज, एक समुदाय या यूं कहें सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है। सोमवार यानी 11 अप्रैल को यह घटना हुई। एक फार्म हाउस पे यह कुछ लुम्पन तत्व पहुंचे और इन्होंने कहा कि यहाँ से उन्हें बीफ होने की आशंका है, खबरें मिली हैं। और आप देखिए परिणाम सामने है। भीड़ कत्लेआम पर उतरती है, पीट पीट कर मार डालती है, एक व्यक्ति की मौत हो जाती है जो फार्म हाउस का इंचार्ज हैं उनकी, बाकी जो उनके संगी साथी हैं वह घायल हैं, अस्पताल में हैं। अब यह देखिए, यह भीड़ किसी को भी नहीं छोड़ रही और छोड़ेगी भी नहीं। अभी तक आप, हम और एक सेक्शन यह सोच के चल रहा था कि सिर्फ एक मजहब, एक धर्म के लोग इसके निशाने पर हैं, लेकिन यहाँ तो बात मीडिया पर भी आ गई। पत्रकार Sourabh Sharma जो न्यूज़ 18 के पत्रकार हैं, नोएडा एक्सटेंशन में रहते हैं, उन्होंने 10 तारीख की रात को 12 बजे अपनी ही सोसाइटी में जब कहा, जो जगराता हो रहा था वहां पर उन्होंने कहा कि इसकी, इसका साउंड कम कर दिया जाए, 10 बजे ख़त्म हो जाना चाहिए था, 12 बजे तक आवाज़ आ रही है। उन्हें भी इस उन्मादी भीड़, उन्मादी मानसिकता ने छोड़ा नहीं। जिस तरह से सौरभ के साथ हाथापाई हुई, जिस तरह से उनकी पत्नी के साथ अभद्रता की गई, उन्हें निर्वस्त्र करके घुमाने की धमकी दी गई, यह सब कुछ हुआ पुलिस की मौजूदगी में। The so called civil society, सभ्य समाज, एक हाई एंड जो अपार्टमेंट है, सोसाइटी है वहां पर। और तो और उनके छोटे बच्चे को भी कब्जे में ले लिया गया। लंबे समय तक यह परिवार ट्रॉमा में रहा और पुलिस निश्चित तौर पर कहने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल खामोश रही। यह जो इम्प्यूनिटी है, यह जो पूरा का पूरा उन्माद है, जिस तरह से धर्म की आड़ पर नफरत और एक दूसरे ढंग का खौफ पूरे समाज पर तारी किया जा रहा है। कुछ लोग हैं जिनके ऊपर देश का कानून कहीं से भी लागू नहीं है, वह लोकतंत्र के लिए गहरा संकट पेश कर रहा है। एक बात जिसको लेकर कोई दुविधा आपके मन में, हमारे मन में, किसी के मन में नहीं रहनी चाहिए, वह यह कि रामनवमी के इर्द गिर्द जो हिंसा हमें पूरे देश भर में दिखाई दी, वह कोई छुटपुट होने वाली घटना नहीं है कि एक राज्य में हो रही है, दूसरे राज्य में हो रही है। नहीं, यह planned violence है, यह नियोजित हिंसा है, यह भारत का नया नॉर्मल है। एक बात बहुत साफ दिखाई दे रही है कि देश भर में अलग-अलग राज्यों में, छोटे-छोटे शहरों में, कस्बों में जिस तरह से रामनवमी का जुलूस निकाला गया, उसका इरादा बहुत साफ था। उसे जानबूझकर मुस्लिम बहुल इलाकों से ले जाया गया और तकरीबन हर जगह इस जुलूस का निशाना मस्जिदें थीं। यह अकारण ही नहीं है कि हर जगह एक ही ढंग से एक ही तरह के झंडे मस्जिदों पर लहराए गए, नीचे एक ही ढंग के डीजे बजे, चाहे मामला मध्य प्रदेश का हो, पश्चिम बंगाल का हो, मुंबई का हो, गोवा का हो, कर्नाटक का हो, हैदराबाद का हो, हर जगह आप पाएंगे कि एक ही ढंग से डीजे बज रहा है, उसमें अश्लील भाषा वाले गाने बज रहे हैं, उन्माद वाले नारे लगाए जा रहे हैं, हिंदू राष्ट्र बनाने का अहद किया जा रहा है और यह सब खुलेआम हो रहा है। और तो और बहुत सी जगहों पे जनता के जो चुने हुए प्रतिनिधि हैं वह उसका नेतृत्व कर रहे हैं। अब देखिए मध्य प्रदेश का खरगोन इलाका, खरगोन में जिस तरह से रामनवमी के नाम पर जो जुलूस निकाला गया, उसके निशाने पर मुस्लिम आबादी को रखा गया और दोनों तरफ से जो पत्थरबाजी के वीडियो आए उनमें हम नहीं जा रहे। हमारा सीधा सा कहना है, जिस तरह से, जिस मकसद से यह रामनवमी का जुलूस निकला, जिसके वीडियो खुद जुलूस निकालने वालों ने सोशल मीडिया पे शेयर किए, वह हिंसा फैलाने वाले थे। और उसके बाद जिस तरह से वहां प्रशासन सत्तर से अधिक मुसलमानों को निशाने पर लेता है, उनके दुकानों को तोड़ता है, बुलडोजर चलवाता है, उससे मकसद साफ होता है। मुंबई का मानखुर्द या फिर गोवा का वास्को, यह सब इलाके जहां मुस्लिम बहुल इलाके हैं, वहां पर डेलिबरेटली हिंसा फैलाने की कोशिश की गई, हिंसा फैली। और हैदराबाद, हैदराबाद में जो भाजपा के विधायक हैं raja singh, जिन्होंने बहुत नाम कमाया था उत्तर प्रदेश चुनाव के दौरान, जहां उन्होंने धमकी दी थी मतदाताओं को कि हम बुलडोजर चलवाएंगे। आप देखिए कि यह शख्स जो जनप्रतिनिधि है वह किस तरह से अश्लील, गंदे, भौंडे, गैर कानूनी नारों के साथ डीजे पर जनता को ठुमकने पर मजबूर कर रहा है, जनता ठुमक रही है। यहाँ पर साफ-साफ गाली गलौज की भाषा इस्तेमाल हो रही है। इनके अनगिनत वीडियो आए हुए हैं और वह सारे वीडियो देश के खिलाफ खड़े हुए हैं, देश विद्रोह के स्वर को लेकर खड़े हुए हैं, क्योंकि यह बोलते हैं कि हिंदू राष्ट्र को बनाना है। यह बोलते हैं कि जो राम का नाम ना ले उसे भारत से भगाना है। यह कहते हैं कि जो हिंदू विरोधी हैं उन्हें खून के आंसू बहाना है। यह सब कमान है जनप्रतिनिधि के पास। और यह पूरा का जो पूरा प्रदर्शन है, यह प्रदर्शन मुस्लिम बहुल इलाके में मस्जिदों के पास हुआ है। और कर्नाटक के तो क्या ही कहने, कर्नाटक एक के बाद एक दूसरी मिसाल कायम कर रहा है। पूरे कर्नाटक में, चाहे वो गुलबर्ग हो, कोलार हो, धारावाड़ हो या रायचूर, रायचूर में उस्मानिया मस्जिद के पास जिस तरह से डीजे पर डांस हुआ, जिस तरह से ललकारने वाले नारे लगे, वह सब एक बात बहुत साफ कह रहे थे कि इस बार राम का नाम लेकर पूरे इलाकों में साबित करने की कोशिश हुई कि कानून नाम की व्यवस्था कुछ नहीं है। बिहार के मुजफ्फरनगर में मोहम्मदपुर गांव में जिस तरह से मस्जिद पर चढ़कर बवाल काटा गया, गुजरात में अनगिनत जगहों पर हमला किया गया, वह सब एक ही कड़ी का हिस्सा है। राजस्थान के करौली में जो हुआ या झारखंड के लोहारदगा और बोकारो में, वह सब रामनवमी के नाम पर जो हिंसा का पूरा दौर देश भर में planned वे में चलाया जाने वाला था, उसी की कड़ी में था। और मेरे ख्याल से देश के अधिकांश हिस्सों में जितने राज्य हमने आपको गिनाए, जितने शहर आपको गिनाए, उससे ज़्यादा बड़े पैमाने पर हिंसा और नफरत का माहौल देश में रामनवमी पर बनाया गया। और यह जो बनाने वाली पूरी मैकेनिज्म है, पूरी तकनीक है, पूरी मशीनरी है, इसे किस तरह का पॉलिटिकल पैट्रोनेज, राजनीतिक वरदहस्त हासिल है, इसे कहने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि आप देखिए कि इतना कुछ हो गया इस देश में, एक जनप्रतिनिधि चाहे वो सांसद हो, चाहे वो विधायक हो, उसने कहीं से भी नहीं कहा कि यह सब जो हो रहा है, नफरत जो ये फैला रहे हैं लोग, ये जो पूरे के पूरे हिंसा पे उतारू भीड़ है, इसे लगाम लगानी चाहिए, इन्हें गिरफ्तार किया जाना चाहिए। बल्कि इसके उलट हमने देखा कि पूरा का पूरा प्रशासन इन लोगों के पक्ष में खड़ा हुआ था और इनके विरोध में जो लोग आवाज़ें उठा रहे थे उन्हें निशाने पे लिया। अब इसी कड़ी में देखिए कि जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में क्या हुआ। जो तस्वीरें आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही हैं वह अपने आप में बताने के लिए काफ़ी हैं कि किस तरह से JNU को निशाने पर एक बार फिर लिया और यहाँ पर इस बार आधार यह बनाया कि मेस में कुछ छात्र मांसाहार खा रहे थे, वहाँ पर इतवार को वहाँ का जो मेन्यू है उसमें नॉनवेज परोसा जाता है। हर तरह से जो हिंसा है उसे जायज़ ठहराना और हिंसा के नाम पर कानून व्यवस्था को अपने हाथ में लेना, या यूँ कहिए कि कानून व्यवस्था को पूरी तरह से पंगु करके यह बताना कि हमारा ही शासन है, हम ही राज कर रहे हैं, क्योंकि यह सब घटनाएँ एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। गहरा ताल्लुक इन घटनाओं का एक दूसरे से है। और आप देखिए उसके बाद से अब तक छात्र कह रहे हैं, जिनको पीटा गया, जिनको निशाने पे लिया गया, कि पुलिस उनके पक्ष में कार्रवाई नहीं कर रही, हिंसा फैलाने वालों के समर्थन में खड़ी हुई है। यह हाल जब देश की राजधानी Delhi का है, जहां पर एक तरफ lynching होती है सिर्फ इस आधार पर कि वहां से गाय का मीट या कोई मीट जिसे वह संदिग्ध मान रहे थे उसे बेचा जा रहा था या उसे वहां पर कलेक्ट किया गया था। वहीं दूसरी तरफ विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले छात्रों को निशाने पर लिया जाता है, उनके साथ मारपीट की जाती है। इसका एक जो बहुत बड़ा नैरेटिव है वह यह है कि ये लोग यह बताना चाह रहे हैं कि देश का कानून अब इनकी मुट्ठी में है। किस तरह से ये पूरी भीड़ या ये जो नए-नए बजरंगी पैदा हुए हैं यह महिला विरोधी हैं, इसका जीता जागता उदाहरण इस समय उत्तर प्रदेश के bajrang muni नाम का शख्स दे रहा है। वह खुलेआम महिलाओं को धमकी दे रहा है, वह खुलेआम कह रहा है, यौन हिंसा की बात कर रहा है, वीडियो में अपना प्राइवेट पार्ट दिखाते हुए यौन अपराध के लिए ललकार रहा है। यह सब कुछ हो रहा है और पूरा प्रशासन सोया हुआ है। यहाँ पर हमें और आपको यह समझना ज़रूरी है कि यह जो पूरा का पूरा माहौल बनाया जा रहा है, यह बताने के लिए काफ़ी है कि यह जो भीड़ है, यह जो लोग पैदा हुए हैं जिनकी उम्र बहुत कम दिखाई देती है कैमरों पर, दरअसल यह भारत को एक दूसरे ढंग के नफरती उन्माद में ढकेलने के लिए तैयार हैं। इस मुकाम पर हमें और आपको यह सोचना ज़रूरी है कि ये तमाम लोग जो एक तरह का गमछा, एक तरह का बैनर लिए हुए, एक तरह के झंडे लिए हुए हमारे आपके मोहल्लों में घूम रहे हैं, यह किसी भी समय, किसी भी वजह हमें आपको देश के लोकतंत्र को निशाने पर ले सकते हैं या यूँ कहिए कि ले रहे हैं, क्योंकि पड़ोस का घर अगर जल रहा है तो हम और आप सुरक्षित नहीं हैं। साथ ही एक बात और ज़रूरी है कि ये जो पूरी ब्रिगेड पैदा हो रही है, इस ब्रिगेड का भविष्य क्या है, इस ओर भी कर्नाटक की जो घटना है वह बहुत कुछ कह रही है। कर्नाटक में हिंदू वाहिनी का राष्ट्रीय सचिव और पेशे से ठेकेदार संतोष के पाटिल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक पत्र लिखा। उस पत्र में उन्होंने साफ-साफ कहा कि कर्नाटक का मंत्री के एस ईश्वरप्पा रिश्वत मांग रहे हैं। उनका दावा था कि करीब चार करोड़ से अधिक की रिश्वत मांगी जा रही है उनसे, और फिर वह आत्महत्या कर लेते हैं। आत्महत्या के समय भी वह एक नोट छोड़ते हैं और शायद यह नोट इस उन्मादी भीड़ पे जो लोग उतरे हुए हैं, जो तलवारें भांज रहे हैं, उनके लिए एक आईना हो सकती है। यह जो आत्महत्या है यह बता रही है कि इस पूरी नफरत की ब्रिगेड में उनका कैरियर, उनका भविष्य किस तरफ जा सकता है। राम का नाम लेते ये जो आदमखोर हैं, ये जो हिंसक भीड़ है, इनके बारे में जब भी हम सोचें, बात करें तो याद आती है anand patwardhan की मशहूर फिल्म raam ke naam. और सच में raam ke naam पर इस देश में जितना कुछ हुआ है उसकी क्रोनोलॉजी को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है यह फिल्म। यह बताती है कि 1990 में जो हिंसक उग्र हिंदुत्व का आख्यान शुरू हुआ था, जो मर्दवादी आख्यान था, वह कितना घातक था। ये जो जहर बोया गया तब से लेकर अब तक, इसकी फसल हमें अपनी गली मोहल्लों में दिखाई दे रही है। इन नौजवानों की शक्ल में यह नफरत दिखाई दे रही है। और शायद जिस ओर इशारा यह फिल्म करती है raam ke naam, उसका जो पूरा सर्कल है वह एक तरह से पूरा हो रहा है, क्योंकि इस फिल्म में बताया था कि यह जो मर्दवादी आख्यान है यह किस तरह से जो हिंदू मर्द है उसे हिंसक अपराधी में तब्दील करेगा। और शायद आप अगर अगल-बगल घुमाइए, नज़र दौड़ाइए तो दिखाई देगा कि डीजे पर नाचने वाले ये जो कम उम्र के भारतीय नागरिक हैं, यह सब उन घरों से होकर आए हैं जहां पर बड़े पैमाने पर वंचना है, यानी पिछड़ा तबका यहाँ रिप्रेजेंट होता है। उन्हें किस तरह से अपराधी बनाया जा रहा है और लोकतंत्र के खिलाफ, देश के खिलाफ नफरत की अफीम चटाकर इन्हें एक हिंसक भीड़ में तब्दील किया जा रहा है। और अंत में दो पंक्तियां सादत हसन मंटो की। मजहब जब दिलों से निकलकर दिमाग पर चढ़ जाए तो जहर बन जाता है, और यह जहर जो हमारे इर्द गिर्द फैलता जा रहा है, इसे काटना रोकना हम सबके लिए ज़रूरी है, क्योंकि आज नहीं तो कल यह हमें और आपको और हमारे इस प्यारे मुल्क को डसेगा ही। शुक्रिया।